Hello dear students, myself Siddharth Gangwar. तो आज मैं आपके सामने फिर से एक बहुत सुंदर वीडियो लेके आ चुका हूं। जैसे आप पीछे थंबनेल पे देख पा रहे हो, top five government jobs after BSc and MSc. तो आफ्टर एमएससी हमारे पास कौन कौन सी अपॉर्चुनिटीज है गवर्नमेंट जॉब लेने की, तो इस सेशन में आपसे मैं बहुत अच्छे से डिस्कस करने वाला हूं कि कौन कौन सी टॉप जॉब आप अप्लाई कर सकते हो, कौन कौन से ऑप्शंस आपके पास अवेलेबल है। देखो कई सारी जॉब्स हैं, बट मैं इस वीडियो में वही जॉब कवर करूंगा जो बहुत अच्छी है आपके लिए, जिनका पैकेज अच्छा है, जिनका स्टैंडर्ड बहुत अच्छा होने वाला है। तो वीडियो वो शॉर्ट होने वाला है, बट वीडियो में मैं शॉर्ट में आपको पूरी इंफॉर्मेशन देने वाला हूं कि आपके पास कौन सी अपॉर्चुनिटी, आप कौन कौन सी गवर्नमेंट जॉब ग्रैब कर सकते हो। ठीक है, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करना और वीडियो को अंत तक देखना, आपके पूरे डाउट्स क्लियर होने वाले हैं। ठीक है, तो वीडियो को हम शुरू करते हैं। सब सबसे पहले एक तो हमें पता है कि एमएससी अगर हम करते हैं तो हमारा ज्यादातर लोग सोचते हैं या हम भी सोचते हैं कि एमएससी करने के बाद केवल और केवल हमारे पास टीचिंग लाइन का ऑप्शन बचता है। ये तो है ही है। देखो मैं इस सेशन में सारी चीजें गौर करूंगा। टीचिंग लाइन तो हमारी है ही है, वो तो हमारे साइड है ही है, हमारे पास आई हमेशा रखी है, उसमें हम हमेशा अप्लाई कर सकते हैं। ज्यादातर लोगों का यही मानना है कि एमएससी करने के बाद टीचिंग के अलावा और कोई हम जॉब ही नहीं कर पाते हैं और कोई हमारे पास ऑप्शन नहीं है। बेटा बहुत ऑप्शन है, आपको इस वीडियो देखने के बाद पता लगने वाला है। तो मैंने जॉब्स को तीन कैटेगरी में डिवाइड किया, राइट। जैसे आप देख पा रहे हो, पहली कैटेगरी है अपनी Assistant Professor आपको, और उसकी दूसरी कैटेगरी है अपनी स्कूल लेक्चरर, ये आपकी टीचिंग लाइन की जॉब हो गई, इसमें भी कई जॉब है। और तीसरी कैटेगरी में मैंने इसको डिफाइन किया है साइंटिस्ट की जॉब्स में, राइट। अच्छे से मैं आपको बताऊंगा तीनों कैटेगरी में आप किस किस तरह की जॉब ले सकते हो। इस Assistant Professor की कैटेगरी में आपको स्टेट यूनिवर्सिटी, सेंट्रल यूनिवर्सिटी और कॉलेज, तीन जगह आपका Assistant Professor का जॉब आप ले सकते हो। उसके बाद आपका स्कूल लेक्चरर में भी कई सारे एग्जाम्स हैं, PGT का एग्जाम है, TGT का एग्जाम है, यूपीपीएससी है जो पीएससी का एग्जाम है, आरपीएससी और डीएसएसबी, डी ट्रिपल एसबी है, राइट। ये एग्जाम आपके स्कूल लेक्चरर के लिए होते हैं। इसके बाद आपका है एक सॉरी इसके बाद आपका है साइंटिस्ट। ठीक है, साइंटिस्ट में आप साइंटिफिक ऑफिसर और साइंटिफिक असिस्टेंट की जॉब आप ले सकते हो। तो ये बेसिकली इंपॉर्टेंट और बहुत स्टैंडर्ड जॉब है, सारी अच्छे अच्छे पैकेजेस की जॉब है। ठीक है, वैसे तो बहुत सारी जॉब है, बट ये तीन कैटेगरी आपकी मेन है आफ्टर MSc Physics. ऑब्वियसली आप MSc Physics हो तो बीएससी वाली जॉब को तो आप अप्लाई कर ही पाओगे, राइट। तो इसमें कुछ जॉब ऐसी है जो आप केवल एलिजिबिलिटी उनमें बीएससी चाहिए, वो भी मैं बताऊंगा, और ज्यादातर इसमें ऐसी है जो आपको एलिजिबिलिटी एमएससी चाहिए, मास्टर्स चाहिए, राइट। तो ये तीन कैटेगरी होती है। स्टार्ट करते हैं एक एक कैटेगरी से, राइट। सबसे पहले हम बात करते हैं Assistant Professor. अब जैसे आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो, ये प्रोफेसर साहब है, एवरीबॉडी नोज अबाउट हिम, ये कौन है सबको पता है। तो Assistant Professor की जॉब जो कि एक बहुत अच्छी जॉब है, कैसे मिल सकती है सर? आप एमएससी क्वालिफाई हो, एमएससी फर्स्ट ईयर में हो, आप CSIR NET JRF का एग्जाम क्वालिफाई करो, राइट। जेआरएफ भी क्वालिफाई करने की जरूरत नहीं, जेआरएफ होता है आपका पीएचडी करने के लिए। आप केवल CSIR NET का एग्जाम आपको क्वालिफाई करना पड़ेगा लेक्चरशिप के लिए, राइट। आप CSIR NET का एग्जाम क्वालिफाई करके आप स्पेशली जो आपके कॉलेज हैं, राइट, और जो स्टेट यूनिवर्सिटी है, आप उनमें लेक्चरशिप के लिए, उसमें Assistant Professor के लिए एलिजिबल हो जाओगे। आपको एग्जाम इनका निकालना पड़ेगा, राइट। Assistant Professor का फॉर्म आता है हर स्टेट की यूनिवर्सिटी अपना निकालती रहती है, टाइम टू टाइम आप देख सकते हो उसको। उस फॉर्म का आपका रिटन एग्जाम देना पड़ेगा और रिटन एग्जाम के बाद आप इंटरव्यू वगैरह देना पड़ेगा। बट एलिजिबिलिटी क्या है, पहले आपके पास नेट क्वालिफाइड होना चाहिए, राइट। ये हो गया। अगर आपको किसी पर्टिकुलर स्टेट की भी मैं बात करूं नेट के अलावा, अगर आपके पास नेट क्वालिफाई है तो आप तो सारे नेशनल लेवल का एग्जाम है, आप किसी भी स्टेट में जाके अप्लाई करोगे, यू आर एलिजिबल। बट अगर आपके पास पर्टिकुलर स्टेट का सेट एग्जाम भी क्वालिफाई है, सपोज करो महाराष्ट्र सेट है, अगर आपने एमएस सेट क्वालिफाई कर रखा है तो आप महाराष्ट्र सेट के बेस पे भी महाराष्ट्र के स्टेट यूनिवर्सिटी में, कॉलेज में अप्लाई कर सकते हो, बिकॉज आपका उस स्टेट का एग्जाम सेट एग्जाम क्वालिफाई है। बट अगर आपके पास नेट है तो आपको, आप किसी भी स्टेट में जाके, कोई भी स्टेट है वहां पे अप्लाई कर सकते हो, राइट। और स्टेट आपका सेट एग्जाम है जो पर्टिकुलर इसी स्टेट में वैलिड रहने वाला है। तो ये दो एग्जाम आपको क्वालिफाई बेसिकली करने हैं अगर आपको Assistant Professor में जॉब चाहिए। सेंट्रल यूनिवर्सिटी में बेसिकली क्या है, ज्यादातर जो बड़ी यूनिवर्सिटी है वहां पे आपके लिए पीएचडी भी, पीएचडी भी मांगता है, ऐसा कोई रूल आ गया। बट अगर नेट है आपका तो आप कॉलेजेस हैं और जो स्टेट यूनिवर्सिटी है आप उसमें एलिजिबल हो जाते हो। ये आपका हो गया Assistant Professor, राइट। ये आपका पहला जॉब है। दूसरा मैंने आपको जो तीनों, इसमें आपके तीनों कैटेगरी मैंने डिफाइन कर दी है। दूसरा है आपका पोस्ट ग्रेजुएट टीचर, राइट। जीतू भैया को सभी जानते हैं, इलेवन ट्वेल्थ को पढ़ाते हैं, मतलब वेब सीरीज में पढ़ाया है, ठीक है, कोटा फैक्ट्री में। तो पोस्ट ग्रेजुएट टीचर PGT का जॉब एक बहुत अच्छा जॉब है, आप इसको भी अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। इलेवन ट्वेल्थ के बच्चों को आपको यहाँ पे पढ़ाना पड़ेगा, ठीक है, पोस्ट ग्रेजुएशन में। इसमें एलिजिबिलिटी आपकी क्या रहने वाली है, आपका एमएससी साथ में बीएड भी होना चाहिए। मैक्सिमम PGT एग्जाम जो है वो बीएड मांगते हैं, ठीक है। तो आप अगर PGT को टारगेट कर रहे हो, आप चाहते हो एक टीचर बनना चाहते हो, इलेवन ट्वेल्थ क्लास के बच्चों को पढ़ाना चाहते हो, तो आपको बीएड भी करना पड़ेगा। एमएससी प्लस बीएड आपका होना चाहिए, राइट। तो ये PGT एग्जाम हर स्टेट का आपका PGT एग्जाम होता है, अलग अलग, जैसे यूपी PGT होता है आपका, बाकी अदर स्टेट्स में भी PGT एग्जाम होते रहते हैं, उनको आप PGT उसको बोलते हैं पोस्ट ग्रेजुएट टीचर। बट एक ही अभी तक यूपी PGT में ही है शायद ऐसा कि बीएड नहीं लगता है, राइट। बाकी हर जगह आपका बीएड मैंडेटरी है। तो बीएड अगर आप पोस्ट ग्रेजुएट टीचर बनना चाहते हो तो आप बीएड आपको करना ही पड़ेगा, क्योंकि यूपी PGT में नहीं है तो शायद इन फ्यूचर वो भी लागू कर दे, राइट। तो बीएड बहुत जरूरी है PGT टीचर बनने के लिए। एमएससी तो है ही है मिनिमम क्वालिफिकेशन, साथ में आपको बीएड भी चाहिए, राइट। तो हो गया आपका PGT. PGT में ही आपका मैं आगे बात करूं, PGT में स्टेट, स्टेट स्कूल्स के भी लेक्चरर बन सकते हो आप और सेंट्रल स्कूल के भी आप लेक्चरर बन सकते हो। सेंट्रल में आपके मैं जो मेन इंपॉर्टेंट दो हैं, बाकी तो वैसे तो बहुत है सेंट्रल में, दिल्ली वगैरह जो है उनकी बात करता हूं, पर ठीक है। ये हो गया आपका PGT, सॉरी पेन नहीं किया मैंने, ये PGT. PGT के बाद ये तो सबसे पहले होगी PGT. अगर आपके पास मास्टर्स है और बीएड है, यू आर एलिजिबल फॉर PGT. इसके अलावा अगर आपके पास मास्टर्स नहीं है, केवल बीएससी है, ये आप हाई और high school teacher, right, high school teacher, TGT का मतलब है बेटा आप हाई स्कूल तक पढ़ा सकते हो, टेंथ क्लास तक के जो एट नाइन टेंथ के बच्चे हैं उनको आप पढ़ा सकते हो। तो ट्रेन ग्रेजुएट टीचर, आप ये एग्जाम भी, इसका भी आपका रिटन एग्जाम होता है, इसको आप क्वालिफाई, इसमें कोई इंटरव्यू नहीं है। PGT में आपका, हाँ बता दूं एक चीज, PGT में रिटन एग्जाम क्वालिफाई करने के बाद आपका इंटरव्यू भी होता है, ठीक है, रिटन प्लस इंटरव्यू डायरेक्ट आपका selection. But train graduate teacher में आपका TGT का एग्जाम है, जैसे यूपी TGT का एग्जाम्पल ले लूं मैं, यहाँ पे आपका बैचलर डिग्री साथ में बीएड, एमएससी की जरूरत नहीं है, यहाँ पे आपका बीएससी चलेगा, बट आपका बीएड यहाँ पे भी होना चाहिए, राइट। तो TGT आपको अगर अप्लाई करना है तो आपके पास बीएड बहुत जरूरी है, बीएड होना चाहिए, साथ में बैचलर की डिग्री भी होनी चाहिए। तो ये आपके हाई स्कूल टीचर, आप कुछ लोगों का फोकस इधर ही चला जाएगा, अरे बाबा करियर पे फोकस करो, मास्टर बनना है ना भाई अपने को, है ना। तो ट्रेन ग्रेजुएट टीचर TGT में भी आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। ये चीज हो गई आपकी क्लियर। ये हो गया आपका पोस्ट ग्रेजुएट टीचर हो गया एक तो PGT, दूसरा हो गया आपका TGT, ठीक है। और दोनों के लिए बीएड बहुत आवश्यक है, बीएड बहुत मायने रखता है अगर आप ये टीचर बनना चाहते हो। TGT के लिए बैचलर चलेगा और PGT के लिए मास्टर, बराबर है, सिंपल इजी पीजी। दूसरा मैं बात करता हूं इसी कैटेगरी में आपका नवोदय विद्यालय समिति, इसमें भी आपका NVS अपना एग्जाम कंडक्ट कराता है, ठीक है। अगर आपको नवोदय विद्यालय में मास्टर बनना है, देखो मैं खुद नवोदय से पढ़ा हुआ हूँ, मुझे मैं वहां पे रहा हुआ हूँ, सात साल में रहा हूँ, सिक्स क्लास से लेकर ट्वेल्थ तक, तो मुझे पता है वहां के टीचर्स की लाइफ कितनी अच्छी है, ठीक है। नवोदय में अगर आप PGT टीचर बनते हो, अच्छी खासी सैलरी रहती है आपकी। और सबसे अच्छी बात है वहां पे टीचर बनने का ये फायदा ये है, PGT टीचर जब PGT भी बन सकते हो, TGT भी बन सकते हो, एलिजिबिलिटी अपन ने डिस्कस कर रही है। तो वहां पे आप जब टीचर बन, एज अ टीचर जाओगे तो आपका कुछ खर्चा है ही नहीं, आपको वहीं पे रहना है, वहीं पे आपको गवर्नमेंट क्वार्टर मिलेगा, फैसिलिटीज भी है, गवर्नमेंट क्वार्टर मिलेगा, मैस में भी आप खाना भी मैस में ही खा सकते हो, अपने खाने की भी जरूरत नहीं है, लाइट बिल कुछ नहीं, सब आपको वहीं पे गवर्नमेंट की तरफ से मिलता है वहां पे स्कूल के अंदर कैंपस में ही। तो नवोदय का एग्जाम आप टारगेट कर सकते हो, NVS का PGT एग्जाम भी आप टारगेट कर सकते हो, राइट। इसके अलावा आपका के और PGT एंड TGT दोनों होते हैं इसमें, ध्यान रखना, TGT भी दे सकते हो आप, PGT भी दे सकते हो, ठीक है। इसके बाद आपका गया बाबा, हाँ, नवोदय के बाद आपका केंद्रीय विद्यालय का एग्जाम है, KVS अपना एग्जाम कंडक्ट कराता है। PGT आपको केंद्रीय विद्यालय में PGT बनना है तो आप KVS का एग्जाम दे सकते हो, इसका भी आपका रिटन एग्जाम होगा और इंटरव्यू भी होगा PGT के लिए, ध्यान रखना। PGT के लिए आपको इंटरव्यू फेस करना पड़ेगा, रिटन प्लस इंटरव्यू, साथ में बीएड होना चाहिए, मास्टर्स होना चाहिए, ठीक है। ये चीज हो गई आपकी केंद्रीय विद्यालय। ये तो हमारी जॉब हो गई टीचिंग लाइन की। Assistant Professor की हो गई, हमने बता दी। तो अगर आपको स्कूल टीचर बनना, हमने उस पर बात कर ली। अगर आपको हाई स्कूल टीचर बनना, हमने उस पर बात कर ली। अब टीचिंग लाइन से हटके सर हमारे पास कौन कौन सी जॉब है, बहुत जॉब है बेटा, ध्यान से सुनो। टीचिंग लाइन से हटके सबसे पहले हमारी इंपॉर्टेंट जॉब आती है साइंटिफिक ऑफिसर की। कई स्टूडेंट्स को पता ही नहीं रहता है साइंटिफिक ऑफिसर का। सबसे पहले मैं बोलूंगा बार्क। बार्क का एग्जाम आप एक रिटन एग्जाम होगा इसका, ठीक है। आप रिटन एग्जाम दो बार का, हर साल इसका वैकेंसी आता है, हर साल फॉर्म आता है। रिटन एग्जाम दो, रिटन एग्जाम के बाद आपका एक इंटरव्यू होने वाला है और उस इंटरव्यू के परफॉर्मेंस में बेस पे आपका सिलेक्शन होने वाला है। एक तो ये इसका रास्ता। दूसरा रास्ता क्या है, अगर आपका GATE क्वालिफाइड है, टॉप रैंक से हो, तो आपको रिटन एग्जाम से छूट मिल जाएगी, राइट। अगर आपका GATE टॉप रैंक से क्वालिफाई है तो आपको रिटन एग्जाम से छूट मिलेगी, आप डायरेक्ट इंटरव्यू में बैठ सकते हो, बट आपको इंटरव्यू क्वालिफाई करना ही पड़ेगा। और अच्छा खासा इसका एक इंटरव्यू होता है, एक डेढ़ घंटे का, बहुत बढ़िया, उसके लिए आपको अच्छे से प्रिपरेशन लगेगी, ठीक है। तो साइंटिफिक ऑफिसर में सबसे टॉप पे रख सकते हो बार्क को, अगर आपका एम है, अगर आपका मन है सपना है साइंटिफिक ऑफिसर बनना, तो आप भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर, हर साल इसका फॉर्म आता है आपका। इस साल आपका कहीं जनवरी में फॉर्म आया था, इसी तरह आपका फॉर्म आता है, राइट। इसका रिटन प्लस इंटरव्यू, और अगर आपके पास GATE है अच्छी रैंक के साथ तो आप रिटन से बच सकते हो, इंटरव्यू में आपका डायरेक्टली लिस्ट में नाम आ जाएगा। दूसरा है आपका Indira Gandhi centre for atomic research, right, IGCAR। IGCAR में भी आप साइंटिफिक ऑफिसर बन सकते हो, ठीक है। आईजीसीआर में भी आप साइंटिफिक ऑफिसर बन सकते हो, उसके लिए आपके पास एमएससी होना चाहिए और साइंटिफिक असिस्टेंट के लिए बीएससी, दोनों इसमें वैकेंसी निकलती रहती है, राइट। और यहाँ पे आपका एज लिमिट है मिनिमम 18 और मैक्सिमम 40। मिनिमम 18 मतलब आपका ग्रेजुएशन इसीलिए बोल रहा है साइंटिफिक असिस्टेंट के लिए, और साइंटिफिक ऑफिसर के लिए आपका एमएससी होना बहुत जरूरी है, ठीक है। तो पहला बार्क था, दूसरा आपका Indira Gandhi centre for atomic research, आप इसमें भी अप्लाई कर सकते हो। इसके बाद हम बात करें मोस्ट इंपॉर्टेंट, बहुत ज्यादा कई स्टूडेंट्स को पता नहीं रहता है, यूपीएससी, राइट। यूपीएससी कंडक्ट कराता है जीएसआई का एग्जाम, ठीक है, जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया। आप यहां से जियो साइंटिस्ट, जियो फिजिसिस्ट बन सकते हो, राइट। इस पेपर में, इसके आपको दो पेपर होंगे, एक आपका प्री होता है, एक आपका मेन होता है, राइट। प्री और मेंस, पहले प्री होगा फिर आपका मेंस होता है, मेंस डिस्क्रिप्टिव रहने वाला है, और उसके बाद आपका अगर सिलेक्शन होता है तो आपका फिर इंटरव्यू भी रहता है यहाँ पे, ठीक है। Pre mains plus interview UPSC conduct कराता है, यूपीएससी का एग्जाम है तो देख लो कि लेवल क्या रहने वाला है, बट बहुत बेहतरीन जॉब मिलने वाली। जितनी भी जॉब मैंने बताया सारे सुविधाएं बहुत हैं, पैकेज तो है ही आपके लाखों लाखों के, बट सुविधाएं बहुत है गवर्नमेंट की तरफ, सारी गवर्नमेंट की जॉब है और अच्छी अच्छी जॉब है। जब आप जियो साइंटिस्ट बनने जा रहे हो तो सोच लो आपको जॉब के अलावा कितनी सारी गवर्नमेंट की तरफ से अलाउंस मिलने वाले हैं, ठीक है। बहुत अच्छी अच्छी सुविधाएं यहाँ पे मिलने वाली हैं। तो जीएसआई का एग्जाम होता है, आप उसको भी टारगेट कर सकते हो आफ्टर एमएससी, आप इसको दे सकते हो, ठीक है। इसकी मैंने आपको एलिजिबिलिटी बता देता हूँ क्या है इसमें एलिजिबिलिटी। अगर आप MSc Physics हो तब भी आप इसको दे सकते हो, अगर आपके पास अप्लाइड Physics है तब भी आप एलिजिबल हो, अगर आपके पास एमएससी जियो फिजिक्स है तब भी आप एलिजिबल हो, अगर आपके पास एमएससी अप्लाइड जियो फिजिक्स है तब भी आप ये दे सकते हो। और आपका एमएससी टेक का जो कोर्स होता है एसएम धनबाद, आईआईटी धनबाद से अप्लाइड जियो फिजिक्स आपने किया है, एमएससी टेक, वो भी तब भी आप एलिजिबल हो। मिनिमम एज है इसकी 21 इयर्स और मैक्सिमम एज है 32 इयर्स। एज रिलैक्सेशन आपका ओबीसी में 3 साल, एससी एसटी में 5 साल और फिजिकली हैंडीकैप 10 साल। सिलेक्शन प्रोसेस अपन ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। सिलेक्शन प्रोसेस में प्री, मेंस एंड इंटरव्यू ये अपन ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, राइट। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट जॉब है। जीएसआई का एग्जाम हर साल होता है, आपका वैकेंसी वेरी करती है नंबर ऑफ वैकेंसी, बट हर साल आपका यहाँ पे ये एग्जाम होता है, आप इसको टारगेट कर सकते हैं, राइट। तो पहला था बार्क। देखो मैंने बोला ना ज्यादा जॉब बहुत सारी है, बट ज्यादा नहीं बताऊंगा, जो बताऊंगा वो इंपॉर्टेंट बताऊंगा, राइट। अब इससे बीएससी के बाद हम बात करें, एक और मेरी नॉलेज में है जो मैं, मैंने सोचा आपके साथ शेयर करी जाए, एक बहुत अच्छी जॉब है जो आपको अप्लाई करनी चाहिए, जो इसके लिए केवल और केवल पहले तो इस पे बात कर लेते हैं, उसके बाद में लास्ट में जाएंगे। कुछ पीएसयू जॉब भी आप ले सकते हो, बट थोड़ी सी वैकेंसी यहाँ पे कम आती है। GATE अगर आपका क्वालिफाइड है अच्छी रैंक के साथ, जैसे ओएनजीसी हो गया, आईओसीएल हो गया, इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन, या फिर गेल हो गया, एनटीपीसीएल हो गया, या फिर हिंदुस्तान पेट्रोलियम हो गया, कई सारे पीएसयूज हैं। आप इन पीएसयूज में भी जा सकते हो। अगर आपका गेट अच्छी रैंक से क्वालिफाइड है तो आपको इंटरव्यू यहाँ पे देना पड़ेगा, ठीक है। तो पीएसयूज की जॉब भी आपके पास रहती है। इसके अलावा एक लास्ट जॉब है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, मुझे लगा आपके साथ शेयर करनी चाहिए। पर्सनली मुझे बहुत अच्छी लगती है जॉब। आप A double A I A T C क्या है, airport authority of India air traffic controller. Airport authority of India में अगर आप एयर ट्रैफिक कंट्रोलर बनना चाहते हैं, बहुत अच्छा पैकेज रहता है इसका, मात्र छह घंटे की जॉब रहती है। केवल और केवल एलिजिबिलिटी है आपका इसमें बीएससी मास्टर्स की जरूरत नहीं है, BSc Physics होना चाहिए। और साथ ही साथ ये पेपर आपका मात्र और मात्र 120 नंबर का पेपर रहता है। No negative marking, no interview, paper निकालें, बट इसका थोड़ा कट ऑफ हाई रहता है। कट ऑफ इस बार शायद नब्बे से प्लस गया था, मतलब पचानवे सौ के आसपास आपको नंबर लाने पड़ते हैं 120 में से, तभी आपका यहाँ पे सिलेक्शन होता है, ठीक है। तो ये जॉब भी एक बहुत अच्छी जॉब है एयर ट्रैफिक कंट्रोलर की, जो कि एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया की तरफ से है, right. Airport authority of India अपना एग्जाम कंडक्ट कराता है हर साल इसका, जैसा भी पीछे हुआ था इस साल का भी आ सकता है अभी, राइट, ठीक है। तो ध्यान रखना ये वाली जॉब आपकी बीएससी के बाद ही आप दे सकते हो। ऐसे बीएससी के बाद बहुत सारी जॉब हैं, बट अपने लिए कौन सी इंपॉर्टेंट है, जो ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जो अच्छी, जिसका पैकेज अच्छा है, उस पर मैं डिस्कस करने आया था। ऐसे मैं बोल देता सर बीएससी के बाद तो एसएससी भी दे सकते हैं, सर बैंक पीओ भी दे सकते हैं, सर क्लर्क भी, अरे यार वो सब तो जॉब है, छोड़ो ना, अपन Physics के स्टूडेंट है, वो सब जॉब है, अच्छी जॉब है, बट वो फील्ड अलग है थोड़ा सा, ठीक है। ऐसे तो बहुत जॉब है, हम बात कर रहे हैं स्पेशली Physics से रिलेटेड फील्ड की, राइट। तो ये आपका ये बीएससी के बाद ही आप इसको अप्लाई कर सकते हो। आपके पास एमएससी है तो आप ऑलरेडी एलिजिबल हो उस चीज के लिए। तो इतनी सारी जॉब थी, PGT, TGT, assistant professor, BARC, Indira Gandhi research centre और आपका जीएसआई और आपका ये पीएसयूज में आपका गेल, ओएनजीसी, एनटीपीसी, आईओसीएल और अभी आपका ये लास्ट में double A I ATC, airport authority of India, air traffic controller. तो ये सारी जॉब में आप अप्लाई कर सकते हो, बहुत अच्छी खासी जॉब है, प्रिपरेशन करो, जॉब निकालो और गवर्नमेंट जॉब लो। सारी गवर्नमेंट जॉब है और ए वन क्लास की जॉब है सारी, ठीक है। उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर करें और कमेंट सेक्शन में बताएं कि सर वीडियो कैसी लगी। अगर आप इसी टाइप की वीडियो और चाहते हैं तो ये भी कमेंट सेक्शन में बताएं कि आप और इसी टाइप की वीडियो चाहते हैं और वीडियो में और क्या-क्या हमसे चाहते हैं, कमेंट सेक्शन में आप लिख सकते हैं, ठीक है। तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर जरूर कर दें, क्योंकि ये इंफॉर्मेशन आप जितना ज्यादा शेयर करेंगे हर एक एस्पिरेंट के पास पहुंच पाए जिसको इन जॉब्स के बारे में पता नहीं है। तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें और चैनल पे अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन दबाना ना भूलें, बिकॉज इससे क्या होगा, जो इंफॉर्मेटिव वीडियो है आपके पास तुरंत उसका नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा, ठीक है। तो मिलते हैं एक जल्दी एक नई वीडियो के साथ, तब तक वीडियो को लाइक करें, शेयर करें ज्यादा से ज्यादा और कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं कि वीडियो कैसी लगी। तब तक के लिए अलविदा, टाटा, बाय बाय, जय हिंद।